हेलो एवरीवन, जीव विज्ञान कक्षा 12 के चैप्टर सेकेंड में पुष्पीय पादपों में लैंगिक प्रजनन के अंतर्गत हमने पिछला वीडियो बनाया था परागण पर। परागण की क्या प्रक्रिया होती है, इसको इसकी परिभाषा हमने की थी, परागण के प्रकार किए थे। परागण के परागण के दो प्रकार होते हैं, स्वपरागण, परपरागण। स्वपरागण और परपरागण के बारे में जाना था, उनकी परिभाषाएं की थी और स्वपरागण की युक्तियां व परपरागण की युक्तियां अर्थात दोनों के अनुकूलन किए थे। परपरागण की विभिन्न विधियां भी हमने की थी। विभिन्न विधियों के अंतर्गत जैविक साधन और अजैविक साधन दोनों के बारे में जाना था। अजैविक साधन वायु और जल के बारे में जाना था, जैविक साधन कीट, पंछी, चमगादड़, घोंघा और स्तनधारियों के बारे में जाना था। परपरागण के लाभ भी हमने अपनी पिछली वीडियो में पढ़ा था। ओके, तो अब हम ले रहे हैं कि परपरागण यदि होता है, स्वपरागण होता है, तब तो आपके अंतः प्रजनन होता है, यानी कि समान आ, आ, समान स्पीसीज में एक ही प्रजातियों के बीच यदि प्रजनन करवाया जाता है तो अंतः प्रजनन अंतः प्रजनन। लेकिन परपरागण होता है तो बहि प्रजनन होता है। तो बहि प्रजनन की कौन-कौन सी युक्तियां हैं? हालांकि जो हमने परपरागण की अनुकूलन पढ़ी है, युक्तियां पढ़ी हैं, वही बहि प्रजनन की युक्तियां अनुकूलन होगा, लेकिन हम एक बार इसको वापस डिस्कस कर लेते हैं। ओके, तो बहि प्रजनन युक्तियाँ, देखिए अधिकांश पुष्पीय पौधे क्या होते हैं, द्विलिंगी होते हैं, और द्विलिंगी जब होते हैं तो उनमें स्वपरागण होने की अधिक चांसेस होती है। तो स्वपरागण जब होता है तो स्वपरागण अंतः प्रजनन को जन्म देता है, यानी उनमें अंतः प्रजनन होते हैं। तो स्वपरागण की कमियों में यही सबसे बड़ा अध्ययन है कि स्वपरागण क्या करता है, इसमें अंतः प्रजनन अवनमन उत्पन्न हो जाता है। तो अंतः प्रजनन लगातार अंतः प्रजनन होते हैं। इससे कभी-कभी यदि एक ही प्रजाति, एक ही जाति की अगर कोई कमियां हैं या एक ही प्रजाति की कोई अवांछित लक्षण हो जो हमें नहीं चाहिए, उनको हटाना हो, लेकिन अंतः प्रजनन से वह लक्षण आगे से आगे, आगे से आगे पीढ़ी दर पीढ़ी चले जाते हैं। तो यह अंतः प्रजनन स्वपरागण की एक कमी है कि अंतः प्रजनन उनमें होता है। ओके, तो अधिकांश पुष्पीय पौधे द्विलिंगी होते हैं और ऐसे पुष्पों में परागण का जो प्रक्रिया होता है ज़्यादातर स्वपरागण होता है, लेकिन बहि परागण होना बहुत ज़रूरी है। बहि परागण स्वपरागण में जो कमियां रह गई हैं उनको दूर करता है। पिछली बार हमने परपरागण के परपरागण के लाभ किए थे, बहि परागण परपरागण की युक्तियाँ एक ही बात है, परपरागण द्वारा ही बहि प्रजनन होगा। तो स्वपरागण पर रोक लगाने के लिए पुष्पीय पौधों में कई युक्तियाँ विकसित की हैं। जैसे पहला पहला आपके पास है यूनिसेक्सुअलिटी, मतलब एक लिंगता। अगर पौधों में नर और मादा पुष्प अलग-अलग पौधे पे उपस्थित होंगे, अलग-अलग पादप पे होंगे, तो यह वही अर्थात परपरागण ही करेगा। और परपरागण में मैंने लाभ में बताया था, यह जैविक विकास के लिए बहुत ज़रूरी है, एवोल्यूशन के लिए बहुत ज़रूरी है, जैव विकास के लिए। ओके, और यह अच्छे गुणों को, वांछित गुणों को लाने में भी सहायक है और इससे पौधे की ओज बढ़ती है, उर्वरक शक्ति बढ़ती है और पौधा बहुत तेज़ी से ग्रो होता है, बढ़ता है, परिवर्तित होता है। तो यूनिसेक्सुअलिटी है ना, अगर पौधे यूनिसेक्सुअल हैं तो हम कह सकते हैं कि इनमें परपरागण होगा, जैसे पपीता, खजूर, है ना, इनमें स्वपरागण नहीं होता, इनमें परपरागण होता है। तो अर्थात क्या होना चाहिए, यूनिसेक्सुअलिटी होना ज़रूरी है। ओके, यदि एक ही पौधे में आ, नर और मादा दोनों के दोनों लिंग होंगे तो उनमें बहुत ज़्यादा चांसेस होती है स्वपरागण की। ओके, दूसरा होता है, इसी के अंदर ले रही हूँ, स्व असंगता, यानी self incompatibility, sorry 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 self incompatibility. देखिए कभी-कभी क्या होता है कि कुछ ऐसे पौधे होते हैं, है ना, कुछ ऐसे पौधे होते हैं जो खुद निषेचन नहीं कर पाते क्योंकि वो बाध्य होते हैं। बाध्य का मतलब उनमें या तो नर या मादा दोनों के दोनों असक्षम होते हैं, या तो नर पुष्प या तो नर जननांग या तो मादा जननांग, इस प्रकार होते हैं कि उनको वो फर्टिलाइज नहीं करते। जैसे मैंने टैपेटम का आपको बताया था, टैपेटम जो अंत, अगर टैपेटम का विकास नहीं होगा तो पराग कणों का विकास भी अच्छे से नहीं होता। तो कुछ ऐसे पौधे होते हैं जिनकी वजह से क्या होता है, जिनमें नर या मादा जननांग दोनों में से कोई ना कोई एक जननांग बाध्य हो जाता है और इस वजह से आगे से आगे स्वपरागण रुक जाती है, तो उसमें परपरागण हो सकता है, है ना। तो भले पौधा बाइसेक्सुअल हो लेकिन उनमें अगर स्व असंगता होती है तो इनब्रीडिंग रुक जाती है और आउटब्रीडिंग हो जाती पर परागण द्वारा। ओके, तो इसका मतलब ही यही है, स्व असंगता या स्वबाध्यता भी इसको कह सकते हैं। एक ही प्रकार की आनुवंशिक प्रक्रिया है जो अंतः प्रजनन को रोकने का कार्य करती है। हम इसको बना भी सकते हैं, है ना, जिसको हम आगे की प्रक्रिया में पढ़ेंगे। इसको पौधों को हम नर या मादा भाग को काट के स्वबाध्यता बना सकते हैं। यदि हम नर या मादा भाग को काट देते हैं तो भी बना सकते हैं, जिसको हम कृत्रिम संकर में पढ़ेंगे। ओके, तीसरा है तीसरा है भिन्न काल पक्वता, यानी यदि पौधे एक ही समय में किसी भी पौधे के पुष्प का नर और मादा भाग एक ही समय में परिपक्व होता है तो उनमें स्वपरागण की अनुकूलता पाई जाती है। स्वपरागण ज़्यादातर संभव चांसेस होता है, लेकिन सॉरी भिन्न काल पक्वता, that is called dichogamy. Okay, तो आ, इसमें क्या होता है, नर या मादा दोनों में से फूल भले ही बाइसेक्सुअल हो या द्विलिंगी हो, लेकिन यदि नर मादा से नर जननांग मादा यानी कि पुंकेसर यदि पुंकेसर यदि वर्तिकाग्र से पहले परिपक्व हो रहा है, वर्तिकाग्र बाद में परिपक्व हो रहा है, तो उसमें पर परागण ही पाया जाएगा। ओके, और हो सकता है वर्तिकाग्र पहले परिपक्व हो जाए और पुंकेसर बाद में, तो उस उसमें भी कई चांसेस, उसमें भी परपरागण के ही चांसेस है, स्वपरागण के चांसेस कम है, स्वपरागण कम होगा। तो भिन्न काल पक्वता में सीधी सी बात है कि वर्तिकाग्र या परागकण, परागकोश या वर्तिकाग्र, दोनों में परिपक्वता की जो समय है वह अलग-अलग होती है। दोनों का परिपक्व होने का समय अलग-अलग होता है। देखिए, यदि वर्तिकाग्र परागकोश से पहले परिपक्व होती है तो उसे कहते हैं स्त्री पुवर्ता। स्त्री पुवर्ता लिख देती हूँ मैं, ओके। और यदि परागकोश पहले, तो यदि स्त्री भाग पहले परिपक्व होता है तो स्त्री पुवर्ता, और नर भाग पहले परिपक्व होता है यानी कि परागकोश, तो उसे कहते हैं पुपुवर्ता। ठीक है, पुपुन सॉरी पुनपुरवर्ता। ओके, इंग्लिश में इसको कहते हैं प्रोटेंड्री और प्रो गाइनी। ओके, प्रोटोगाइनी और प्रोटेंड्री। नेक्स्ट है हिट्रोस्टाइल, तीसरा। चौथा है हिट्रोस्टाइल या विषम वर्तिकात्व। ओके, विषमवर्तिकत्व। विषमवर्तिकत्व में देखिए हिट्रो स्टाइल का मतलब अलग अलग हिट्रो का मतलब ही होता है अलग अलग हिट्रो सॉरी नर और मादा दोनों भाग समान लंबाई के नहीं हो, एक बहुत ज़रूरत से ज़्यादा छोटा हो और एक ज़रूरत से ज़्यादा बड़ा हो, या तो नर बड़ा हो या मादा, दोनों में से कोई भी एक, जैसे प्राइम रोज़ में होता है है ना। पुंकेसर बहुत छोटा और वर्तिका अगर बहुत अत्यधिक लंबी हो तो उनमें भी परपरागण की संभव ना संभावना ज़्यादा है और उसमें भी वही प्रजनन होगा। ओके, तो नेक्स्ट है हार्कोगैमी। हार्कोगैमी का मतलब होता है दोनों के बीच, दोनों संरचना के बीच, वर्तिकाग्र और परागकोश के बीच कोई संरचनात्मक अवरोध। ये पूछा जाता है हार्कोगैमी, है ना। हार्कोगैमी क्या होता है याद रखिएगा, इंग्लिश में भी हर्कोगैमी कहते हैं, हिंदी में भी हर्कोगैमी कहते हैं। वर्तिकाग्र व परागकोश के मध्य कोई संरचनात्मक यदि अवरोध होगा तो ऐसे में भी परपरागण की संभावना होती है, अंतः स्वपरागण नहीं होता। ओके, तो ये भी पूछा जाता है। जैसे कि आंकड़े का आँख, कैलोट्रॉपिस जिसको कहते हैं, उसमें भी परागण, तो आँख में परागण पॉलीनियम के रूप में एकत्रित रहते हैं और कीटों के, कीटों पर आश्रित रहते हैं, तो हार्कोगैमी। ओके, तो यह कुछ बहिःप्रजनन की युक्तियाँ थी आउटब्रीडिंग की। तो परपरागण ज़रूरी, बहि प्रजनन या फिर कह सकते हैं आउटब्रीडिंग और परपरागण की संभावना, परपरागण की अनुकूलता ही बहिःप्रजनन को जन्म देती है। ओके, तो अब हम ले रहे हैं बहिःपरागण के जो प्रजनन युक्तियाँ के बाद, जिसमें हमने पढ़ा एकलिंगता, स्व असंगता, भिन्न काल पक्वता, विषमवर्तिकत्व और हार्कोगैमी के बाद यदि परपरागण होता है या हम वांछित अब अगर मानव खुद से पौधे एक तो नेचुरली करते हैं, प्राकृतिक करते हैं, लेकिन यदि कृत्रिम तरीके से कराया जाए और कृत्रिम तरीके से हम नए संकर पौधे प्राप्त करें, पादप को प्राप्त करें, तो उससे क्या कहेंगे? उसे कहेंगे कृत्रिम संकरण। तो कृत्रिम संकरण पादप प्रजनन की एक तकनीकी है जिसमें एक पादप प्रजनक को वांछित गुण वाले किन्हीं दूसरे पादप से संकर कराया जाता है उनके फूल के बीच। तो किस तरीके से संकर कराएंगे, उनके क्या-क्या स्टेप्स होंगे, उस तकनीकी के क्या-क्या चरण होंगे, वह चरण हम पढ़ते हैं। तो हम लेंगे कृत्रिम संकरण। देखिए, कृत्रिम संकर जो होता है वह एक तकनीकी है जिसमें दो अलग-अलग पादपों के मध्य या फिर कह सकते हैं दो अलग अलग पादप, जिन उनके लाभकारी गुणों की वजह से उनके बीच संकर कराया जाता है। तो पौधे एक ही किस्म के, एक ही प्रजाति के या अलग अलग प्रजाति के, वो अलग अलग वंशों के भी हो सकते हैं इसमें, और हम इनका इस प्रक्रिया द्वारा कृत्रिम संकर करा सकते हैं। तो कृत्रिम संकर पादप प्रजनक की एक तकनीकी है जिसमें एक पादप प्रजनक वांछित गुण वाले किन्हीं दो पौधों के बीच संकर कराया जाता है, जिससे जो संतति उत्पन्न होती है उसमें दोनों जनकों के जो वांछित गुण, लाभकारी गुण है वो उसमें आ जाती है। ओके, तो इस प्रकार संकर द्वारा बहुत ज़्यादा व्यापारिक स्तर पर पौधे को उत्पन्न किया जाता है, उन्नत किस्म के बीज प्राप्त किए जाते हैं, उन्नत किस्म के पादपों को उत्पन्न किया जाता है। ओके, और कृत्रिम संकर फसल सुधार कार्यक्रम का एक सबसे महत्वपूर्ण तरीका है, इसे फसल सुधार कार्यक्रमों में भी इस्तेमाल किया जाता है। और इस तकनीकी से ये सुनिश्चित कर सकते हैं हम कि पराग जो परागण होता है में केवल वांछित गुण ही जाएँ, अवांछित गुण ना जाए। तो वांछित गुणों वाले परागकण के लिए परागण ही केवल हो। ओके, और जो खराब परागकण है या अवांछित गुणों वाले हैं उनको वर्तिकाग्र पर हम जाने से रोक सकें। तो इनको रोकने के लिए हम जो तकनीकी अपनाते हैं वह तकनीकी कुछ चरणों में मैं बता रही हूँ। पहला है विपुंसन, दूसरा है बैगिंग। ओके, तो पहला विपुंसन हम करेंगे। पूछा जाता है विपुंसन कौन सी विधि है। देखिए मैंने अभी जस्ट बताया आपको, हमें अगर किसी एक पौधे का परागकण दूसरे पौधे पर चाहिए तो उस पौधे के फूल से परागकण को काट के, परागकोश को काट के निकाल देना पड़ेगा और उसको बाध्य बना देना पड़ेगा, तो उसे कहते हैं विपुंसन। तो संकर के लिए यदि हम मादा जनक द्विलिंगी पुष्प, यदि एक पुष्प द्विलिंगी होता है जिसमें मादा और नर दोनों होते हैं, है ना, और हमें किसी और पुष्प से उसको क्रॉस करवाना है, तो हम क्या करेंगे, चिमटे की सहायता से परागकोश को परिपक्व होने से पहले काट के निकाल देंगे और उसे वापस पॉलीथीन बांध देंगे। पुष्प जैसे खिलता है, देखिए मैं बताती हूँ आसान भाषा में, पुष्प खिला, पुष्प जैसे ही उगा उसको पॉलीथीन से बांध दिया, जैसे ही उसमें हमने परागकोश को देखा, चिमटे से उसको काट के निकाल दिया और वापस पॉलीथीन बांध दिया। फिर जैसे ही वर्तिकाग्र परिपक्व हो गई, उसके ऊपर हमने जो वांछित गुण के परागकोश से लिया गया परागकण था उसको ब्रश की सहायता से उसके वर्तिकाग्र पर छिड़क दिया और वापस पॉलीथीन बांध दी। पॉलीथीन बांधना क्या कहलाता है, बैगिंग।
तो इस तरीके से कृत्रिम संकरण करा दिया जाता है और संकरण हो जाता है है ना। तो जो उसी पुष्प का परागकण था उसको हमने जाने से रोक दिया पॉलीथीन बाँध के, या दूसरे अवांछित परागकणों को भी जाने से हमने रोक दिया। तो विपुंसन क्या है? विपुंसन द्विलिंगी पुष्प जब कली अवस्था में होती है, एक वी सॉरी विसंक्रमित चिमटे से इसके परागकोश को स्फुटन से पहले निकाल दिया जाना, यह प्रक्रिया विपुंसन कहलाती है। इंग्लिश में कहते हैं इमल्सिकेशन। ओके, इंग्लिश में इसको कहते हैं इमल्सिकेशन, ये भी लिख दो, सॉरी इमस्कुलेशन, इसको कहते हैं emasculation, not emulsification, it's emasculation. ठीक है, नेक्स्ट है सेकंड स्टेप बैगिंग, बैग बांधना। ओके, इंग्लिश में भी बैगिंग कहते हैं और हिंदी में भी इसको बैगिंग कहते हैं। तो विपुंसन पुष्प अर्थात ऐसे पुष्प जिनमें परागकोशों को निकाल दिया गया है, बटर पेपर से बनी एक थैली ले लीजिए और थैली में बंद कर दिया जाता है ताकि वर्तिकाग्र अवांछित परागकणों से दूर रह सके या बच सके। तो विपुंसन पौधों को थैली में बांधने की प्रक्रिया को बैगिंग कहते हैं। और जब थैली बंधे हुए फूल पूरी तरह से परागकणों को ग्रहण कर लेता है, उस पर अंकुरित हो जाता है, तब वांछित नर पौधे के परिपक्व परागकण एकत्र कर ब्रश पर। तो आ, सीधी सी बात है, विपुंसन का मतलब ये है कि नर भाग को मादा से अलग कर देना चिमटे की सहायता से। जब पुष्प कली अवस्था में होती है तो एक संक्रमित स्टेरिलाइज चिमटे से हम परागकोश को फटने से पहले, परिपक्व होने से पहले काट के निकाल दें, है ना। तो निकाल देना, उसको चिमटे की सहायता से निकाल देना, कली अवस्था में ही परागकोश को चिमटे की सहायता से काट कर निकाल देना विपुंसन कहलाता है। तो और उसके बाद उसको थैली बाँध देते हैं। जैसे ही वर्तिकाग्र जो होती है मादा भाग परिपक्व होती है और पराग कणों को ग्रहण करने योग्य होती है, तो हम ब्रश की सहायता से जो वांछित परागकण होते हैं उसको उसके ऊपर छिड़क देते हैं, है ना। परिपक्व परागकण को एकत्रित करके ब्रश की सहायता से वर्तिकाग्र पर छिड़क देते हैं या पहुँचा देते हैं और इस प्रक्रिया को कहते हैं dusting of pollen. Okay, dusting of pollen के बाद पुष्प को फिर से ढक दिया जाता है और जो बैग को जब फल विकसित होने के लिए छोड़ दिया जाता है। ओके, एक खास बात, यदि मादा जनक एक लिंगी होती है तो उसमें विपुंसन की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि नर भाग तो है ही नहीं, तो मादा को काट के निकालने का कोई सवाल ही नहीं उठता कि नर को हम काट के निकालें। तो अगर एक लिंगी होती है तो विपुंसन की कोई आवश्यकता नहीं होती। इस मामले में मादा पुष्प कलिकाओं को पुष्प के खिलने से पहले ही हम थैली में बंद कर देते हैं और जो परागकण चाहिए बाद में उस तक पहुँचा दिया जाता है ब्रश की सहायता से थैली खोल के, और फिर वापस थैली बाँध दिया जाता है, तब तक वो अंकुरित नहीं होते और फल में परिवर्तित नहीं हो जाते। ओके, तो यह है कृत्रिम संकरण विधि। तो कृत्रिम संकरण विधि बहुत ज़रूरी है। इसकी, इसका लाभ क्या है? कृत्रिम संकरण विधि द्वारा व्यापारिक तौर पे उन्नत किस्म के पौधे प्राप्त किए जा सकते हैं। फल सुधार कार्यक्रम में इसको हम इस्तेमाल करते हैं। यह तकनीकी जो होती है यह सुनिश्चित करती है कि वांछित गुण ही पौधे में जाए, अवांछित गुण ना जाए। ओके, तो कृत्रिम संकर था कृत्रिम संकरण विधि। तो आज हमने पढ़ा बहि प्रजनन युक्तियाँ। ओके, तो बहि प्रजनन युक्तियाँ और कृत्रिम संकरण पे एक शॉर्ट नोट तैयार कर लीजिएगा, और विपुंसन की परिभाषा और हर्कोगैमी की परिभाषा यह याद कर लीजिएगा और लिख लीजिएगा। ओके, तो आज के लिए इतना ही। आ, अगले टॉपिक के साथ हम अपने अगली वीडियो में मिलेंगे। Thank you.